इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगी कि किस तरीके से हम Web of Science में जो H Index है और Citations को देख सकते हैं तो आप देखिए पहले आप Google में जाएए और Google में जाके आप Web of Science में चले जाएए Web of Science में जाकर आप यहाँ पर अपने को आप क्या करेंगे रिजिस्टर करेंगे You have to create a free account तो create a free account जब आप करेंगे तो वहाँ से आप एक account अपना बनाएंगे और जब account बना लेंगे उसके बाद you can easily you can easily log in आप आसानी से log in कर लेंगे देखिए simple साब को यहाँ पर create account करना है मैं पहले से ही यहाँ पर मैंने अपना account create किया हुआ है तो मैं log in कर लूँगे इस account में और log in करने के बाद मैं pub loans में जाओंगे और pub loans में आप देखेंगे कि किस तरीके से हम अपने जो हमारे जो papers हैं उनको हम किस तरीके से search कर सकते हैं कैसे उनका citation index हम देख पाएंगे उसको मैं आपको बताऊंगी आप देखिए मैं इसमें sign in कर लूँगी sign in करने के बाद फिर आप देखेंगे window आपको दिखाई देगी यह आपको web of science में इस तरीके से एक window खुल जाएगी जब आप login करेंगे then आप क्या करेंगे आप जाएंगे prodapps merge to search on local publoans और जब आक पब्लों etwas में जाएंगे तो publoans में जाएंगे क्योंकि आप already registered यह अन गर जार दिन journals में तो आप यहाँ पर जाकर login करेंगे लूगी कर देखिए इसमें automatically आप जistly अब से तो आप यहां से easily login कर जाएंगे क्योंकि आप Web of Science में पहले से ही आप रजिस्टर हैं आपने Web of Science में पहले से ही आपने को रजिस्टर कर लिया है और उसको सेव किया है पासवर्ड को तो आप देखिए आप यहां पर अब आपका Publons खोल जाएगा Publons खोलने के बाद अब हमको क्या करना है अपने Dashboard को चेक करना है तो Dashboard को चेक जब हम करेंगे तो आप देखेंगे यहां पर मुझे कोई भी अपने Publications नहीं दिखाई देंगे Publications मुझे कोई भी यहां पर ना तो मुझे कोई H Index दिख रही है ना मुझे कुछ भी यहां पर नहीं दिखाई दे रहा है कोई भी अपनी Citations मुझे नहीं दिख रहा है मैं क्या करूंगी मैं यहां पर जाओंगी publications में जाओंगी my records में और जब मैं publications में जाओंगी तो मैं क्या करूंगी import करूंगी publications पहले मैं अपने publications को select करूंगी कि मेरे publications कौन कौन से हैं मुझे कहां से select करने हैं अपने publication तो मैं यहां से see my web of science publications पर जाओंगी और जो भी मेरे publications होंगे उनको मैं यहां से select करूँगी, मुझे पता होगा कि मेरे publications कौन कौन से हैं, तो मुझे यहां से वो publications select करने हैं, उनके publications और्किट से synchronize कर सकती हूँ, जा मेरा और्किट पर registration है, या फिर मैं इनको DOI के basis पर यहां पर upload कर सकती हूँ, या फिर मैं फाइल्स जो मेरी uploaded है, उस files के uploaded के basis पर मैं इनको import कर सकती हूँ, सबसे पहले मैं paper यहां पर क्या करूँ, import करूँ, देखेंगे कि मुझे जिस भी publication को add करना हुआ, मैं उसको क्या करूँगे, क्लिक कर दूँगी, क्योंकि यह मेरे publications नहीं है, I had already added my publications, मैंने अपने publications already add किये हुए हैं, तो जैसे मेरे यह दो publication अगर हैं, तो मैं फिर इसको select करके क्या करूँगे, submit कर दूँगी, जो मेरे publications नहीं हैं, उन्हें मुझे select नहीं करना है, तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, जो अपने publications हैं, पहले उनको submit कर देंगे, फिर आप देखेंगे कि publications में जब आप जाएंगे, तो publications में आपको अपने added publications फिर दिखाई देने लगेंगे, अपने यह जो added publications हैं, जैसे added publications हो जाएंगे, तो आप देखेंगे कि यहां पर यह citations दिखा रहा है, तो इच paper का यह citations यहां पर दिखाएगा, और इच पेपर का यह citation दिखाएगा, तो आप according to, यहाँ पर इसने year दिखाया है, कि किस year में यह publish हुआ है, इस तरीके से आपको पूरी matrix मिलेगी, यह आपको मिल गई per paper, इसके बाद अगर आपको अपनी edge index देखनी है, total citations देखना है, तो आप dashboard summary में जाएंगे, देखे dashboard summary, जब आप add कर लेंगे, तो आपको dashboard summary दिखाई देगी, जहाँ पर आपको देखी, अपनी edge index दिखाई देगी, आपको अपने citations दिखाई देगे, इस तरीके से आपको अपने documents दिखाई देगे, कि कितने documents आपके web of science में हैं, और यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, देखे, year wise अपने citations को count कर सकते हैं, देखे, 2016, 2015 में आप देख रहे हैं, 9 citations, then 12, then 4, यह जो citations हैं, आप इनको add करके, year wise आप total citations भी पता कर सकते हैं, तो इस तरीके से हम पता कर सकते हैं, कि web of science में H index and citations कितने हैं, ओके, so thank you very much.